तो मद्यप्रदेश की सियासत में एक बर फिर कर्जमाफी का मुद्दा गहरा गया है और सियासत गर्मा गई ही है दरसल कर्जमाफी को लेकर जिस तरह से उपचुना की तारीक नजदीक आ रही है वैसे वैसे करजमाफी का मुद्दा एक बड़े मुद्दे में तब्दिल होता जा रहा है ये घोशना कॉंग्रेस पार्टी ने की थी कॉंग्रेस पार्टी ने मनसौर के बाद उनके तबकाली राष्टी अध्यक्ष राहूल गांदी ने घोशना की थी कि 10 दिन के भीतर अगर उनके सरकार आती हैं कॉंग्रेस सरकार आती है तो 10 दिन के भीतर सभी किसानों की करजमाफी कर दी जाएगी और यही वज़े है कि अब ये मुद्दा इस बार भी गहरा रहा है वज़े क्या है वज़ा यह है कि BJP ने सीधे आरोप लगाएं कि कमलना सरकार ने सत्ता में आने के बाद किसानों की करज माफी की मुद्धे पर सीधे तोर पर धोका धड़ी की है वाइदा क्या किया गया था वाइदा दो लाग तक का करज माफी करने का वाइदा किया गया था एक परतिश्टित अखबार देनिक भासकर ने इस पर एक विस्तित रिपोर्ट भी चापी है जिसमें करज माफी के इंतिजार में 22.8 एक लाग किसानों पर डिफाल्टर होने का खतरे की बात कही गई है और यही वज़े है कि कहिने का एक बर यह मुद्दा फिर से आ गया पूरी पड़ता की गई है इसमें इस पूरी खबर के अंदर और अब यह जाने बहुत जरूरी होगा कि दरेसल क्या कुछ हो रहा है इस मुद्दे पर क्या वाकई में किसानों के साथ धोका धड़ी हुई है मद्यप्रदेश के क्रिशी मंत्री कमल पटेल ने तो राहूल गांदी और कमलनाथ पर किसानों के साथ धोका धड़ी करने के आरोप लगाएं सीधे आरोप लगाएं और कहाएं कि सीधे तोर पर किसानों का आवान किया है कि वो इस मुद्धे पर राहूल गांदी और कमलनाथ के खिलाफ एफायर दर्ज कराएं क्या वाकई में कमलनाथ और राहूल गांदी के खिलाफ एफायर दर्ज किये जानी चाहिए क्या वाकई में इस मुद्य पर किसानों के सा धोका जड़ी हुई है क्या वाकई में किसानों को ठगा गया है और क्या वास्तवी हकिकत क्या है हम चर्चा करेंगे बेबाग चर्चा करेंगे हमारे साथ मौजूद है मद्परदेश के युवा किसान नेता राहुल राज जी राहुल जी आपको बहुत बहुत स्वागत है और वरिष्ट पत्रकार और राजनीतिक विश्चाशी प्रवाल सक्सेना जी मौझूद है प्रवाल जी आपको बहुत बहुत स्वागत है राहुल जी शुरुआत में आपसे एक अना चाहूंगा सबसे बड़ था क्योंकि दस की बाद जब 11 दिना है तो सब कोई अकीकत मालूम ची की कर्ज मुक्ती नहीं हुई है इसके बाद 50,000 तक का जो सहकारिता का रिंट था वो फौजी तोर पे कुछ किसानों का माफ हुआ था इसके बाद इसी समय पिछले वर्ष हमने यहीं बैट के इस बात पर किती जब मैं आसपास गूम के आता था और सर्टिफिकेट की कौपी तक मैंने तीन तीन बार तत्कालीन मुख्यमंतरी जी को दी और यह कहा था कि आपके 78,000, 40,000, 50,000 के जो सर्टिफिकेट आपने बाटे है इनको बैंक का मानने कर रहा है लोगों को खाद भीज नहीं मिल आते थे बैंक के करमचारी तक यह बात उस समय हम से कहते हैं कि साभ हमारा नाम मत लीजेगा लेकिन सर्कार का हम पे दवाब है इसलिए हम किसानों से पैसा नहीं भरवारे वरना हमारे पास पैसा उपर से नहीं आया यह सच्छाई थी अब सर्कार बदल गई और सर्कार बद कि अगर सिवडरा सिंग मुख्यमंत्र बंजाए हम यह तो क्या हूँ कर्जमुक्ति करेंगे तो उनके अट प्रवक्ता होते ते ते उस बास से कन्nis का अटरल कने आटे ते ठैट एवकं जानते देख केंए कि हमारे गोषब पत्र में नहीं था लेamour नकिन किसान को आज की य अशुतो जी कर्ज मुक्ति की पीरिट था पंदरह महिने का क्योंकि उसी वक्त ये गोष्णा राइस्थान में भी की गई थी कॉंग्रेस सरकार के दौरा चाटिस गड़ में भी की गई थी और मध्यप्रदेश में की गई थी व्यानिकी कर्ज माफी की जो गोष्णा थी सिर् अब भुपेश बगेल ने ताबर्तोर इस पर कारवाई की मध्यप्रदेश में क्या पंदरह महिने में जो सबसे बड़ा मुद्दा था जिसको लेगा लगातार कमला सरकार से सवाल पुछे गए थे क्या पंदरह महिने का समय परियाप्त नहीं था किसान कर्ज माफी के क्योंकि नौ महिने में बच्चा हो जाता है तो यह पंदरह महिने में नहीं कर पाई इनकी कार कुषलता जो अकुषलता थी इनकी इच्छा शक्ती की कमी ती क्योंकि जितनी बार मैं यह नहीं कहूंगा कि हम बेमानी आवाज उठा आप मेरे पुराने स्टेट्मेंट देख कर देख सकते हैं हमेशा कहा कि साब यह सर्टिफिकेट को बैंक अबाने नहीं कर रही है आप इसका कोई समधान निकालने के बजाए बस गला फाल पाल कि उनके प्रवक्ता लड़ने को तयार हो जाते थे वो लड़ने को तयार है आज सच्छा ही सब के सामने हैं फौजी तो दोआया मरिन्द मुक्ति और पूरा दाब अब रिन्द मुक्ति की बात हमारी फिल अटक चुकी है और मैं आपको बता दू कि मद्यपरदेश के किसान को रिन्द मुक्ति की सक्ता है और जिसकी साथ जो रिन्द मुक्ति की बात करेगा किसान उसके साथ रहेगा पर प्रवा कर्ज माफी की बात हुई तो उस समय ये बड़ा एक सुहाना बात है जो पूरा नहीं हो सकता था यह बात मैंनी के बात कॉंग्रेस के कई वरिश्क नेता हुँ से आपकी बात चीतों इनने भी का लिश्मन सम्क ने कहा और तमाम नेताओं ने का अभैवारिक थी और गांधी जो यहां तक कर छाष प्रोग्रम में एक एड़ा घ्रावल गांधी ज ने जो भावेश में आकर बात कही है और उसको उसको पश्चताब करते हूं को माफ़ी मांगने चाहिए क्योंकि ये सरकार नहीं कर पाईगी क्योंकि ये वेवारी इक बात थी और जब आप देख रहा हूं एक तरह आप कि रहा हूं कि हमको विरासत में खजाना खाली मिला और रहता है और जो मोसं पर निर्बर निर भर है आस्मान की तरफ देखता है जो खेत को इल्ली ने खाल आ गया है बिजली रही है कर्ज है जो है वो सुका है कभी जो है वो बीज नहीं मिल रहा है कभी खाद नहीं मिल रही है इन तमाम समस्याओं से जूसता हुआ है जब किसान उस तरह देखता है सरकार की तरह देखता है वह सरकार से इस तरह बादे करती है कि हमें आजान्दों हम जो ये वो दस दिन में पूरे करज माफ कर देंगे तो ये एक पेकार का सप्ड़ा था उजो जो नहीं कर सकते थे पूरा आकरकार उन्होंने इसको लीवापोदी करना शूरू कर दिया कि हम ये कर रहा हैं और अकरणों को नहीं करना था अभी जो ताज आने वाले जोनों में नेता को समझ चाहिए कि किसान हमारा भोला बाला जरूर है अन्यता जरूर है पर उसके संग जो है जिस तरह धोका धाली हुई है उसको जनता माफ नहीं करेगी और आने वाले उपचुनाव में भी इसका खामियाजा कांग्रेस को भुगतना पड़ सकता है क्योंकि किसान सीधे तोर पे राहूल कि आपको लगता है कि पूछेंगे जब कॉंग्रेस उपचुनाव में जाएगी कि भाई आपने वायदा किया था उन 15 महिनों में आपने मुझे याद है कि आपने कई बार हमें खुलासा भी कि आपने ग्राउंड रिपोर्ट आपन और क्या होना चाहिए था क्या नहीं हो पाया ठीके जो होना चाहिए था वो यह था कि कर्ज माफी के जो बात कर्ज मुक्ती के योजना उनोंने जैकिसान रिंड माफी योजना चालू की थी उस योजना में किसानों को नोड यूज बटने चाहिए तो आज किसी बैंक की हिम उसके लिए तो भईया वो सरकार का सबसे बड़ा कागाज हुग है कि मुखिया है प्रदेश का वो साइं करके दे रहा है वो खुशी-खुशी घर ले जाते फिर वो खादवीज मांगने जाते बैंक वाले करे तो पर से पैसा नहीं आया जो बैंक तब ही बात कह रहे थे जिन थोड़ बहुत महाफ भए उनको भड़ा दे दिया दोवारह लून लेकिन जिनका महाप नहीं हँऊा? आच एट altrह जार नवाटी और छए यहासी अ inhal और इहाँ तक हुआ था कि मैं सच्छे शब्दों में कहुंत इतनी जल्दबाजी थी वावा ही लूटने की कि अम बड़े-बड़े कारिकरम करा के हर जिले में थाबित कर से कि नहीं साव हम कर्जमुक्ती कर रहे हैं जबकि वह बोगस बात थी सच्चा ही कुछ और ती और उस पूरे 15 महीने के कारिकाल म कर्जमाफी के जो गोष्णा कॉंग्रिस पार्टी ने की ती वह चुनावी गोष्णा थी जैसा कि आपने गा कि जल्दबाजी में की गोष्णा थी रिसर्च नहीं की गए थी कितना बड़ा जो है भार पड़ सकता है और क्या लगता है किसका सिर्फ तथकाली के पॉलिटि कि यह पॉसिबल है बार बार वह यह कहते थे कि पैसुबल है और इनी के नेता चुना में यह बयान देते थे लाहूल गान ता कि एक तीन चार पांचे साथा आट नो दस दिन में करजा माफ और पैसे की कोई कमी नहीं है यह स्टेट्में राहूल गांदी ने तीन बार में तो कि यह थे लिए अपका मुखिया कह रहा है आपके जब हम आपको बता इतनी अच्छी की बात है कि 31 मार्च का जो आख फशायता उसके लिए समन में वहनमें कमलाद जी बैठक होती है तो उनके सामने जब हम पूछते है कि सब आपने 31 मार्च का क्लॉस क्यों लगाया उस तो साव आप कर्जा मुक्ती पूरी करते उन्हों बैचाम के अपन्धा महीणे में किवल बंगने रिन secre बमेर्ब एकने का हम किया था जो में बार बार ले किया था बड़े टेंडरों में पैसा का मानने का हम किया था जो हर सरकार करती उन्हें वोई काम किया uneesse働े लगे आज जब सारी बाते खुलके आरही हैं, तो अपने मुझ राकने के लिए लोग जग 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 बंगले जाकते फिर रहे हैं, वो सच्चा यही है, लेकिन उन्होंने उस समय बार बार कहने के बाद, मैं बार बार कहा साब, कमलनाज जी से का, कृषी मंतरी सचनियारव से का, और क्योंकि आपको चुनाव जीतना था, फिर जावव में उस चुनाव होता है, तो आपका बिशेश पैकेज बहाँ चाला जाता है, वह उनको मुआजराशी जाइड कर देते हो वहां, और तो और जाते जाते हैं, मतलब उनका जाने का समय हो गया था, तो आगर चुनाव की ग कार कान पे जू रहेंग नहीं रहें, तो किसान जो है, इनकी नूरा कुष्ती में बुरी तरह पिस किया मत्यपरदेश का, अपसे नीचे के कुछ लोगों किसान मुझे मिले थे, जो नहीं इमानदारी से का कि माफ हो और अमको मिला, उसके उपर का एक वी किसान मुझे एसा किसान मध्यपरदेश के हैं, जो खेती भी करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं, जो बिचारे कई नौकरी कर रहे हो, तनकी गाव में खेती होती है, उनके गाव में किसी के नाम पर जमीन होती है, वो करते हैं, तो हर तरह के लोग होते हैं, इस बे बेंड में बहुत सारे लोग होत कि अपने जाते हैं तो प्रवाल जी कमलना जो सरकार में मुख्यमंतरी कमलना ते उस वक्त वो कितने गंबीड ते कर्जमाफी को लेकर क्योंकि यह ऐसे बड़ी योजना थी अगर पूरी सरकारी मशिन्डे को सकाम में लगा दिये जाता तो क्या एक सरकार के लिए यह बहुत कर्जमाफी करना देखिए आश्टो जी राहु जी ने काई विस्तार से कहा आप ही कोई प्लानिंग नहीं थी आपकी सिर्फ एक प्लानिंग थी एन के प्रकेंट सत्ता हसिल करना और उसके लिए आप कोई भी वादा करने को तयार थे क्योंकि छाएद आपको लगते नहीं कि हम सत्ता में आप आएंगे अब आप चुकी सत्ता में आ गए थे आने के बाद आपकी दूसरी योजनाएं फलीबूत हो लगी मसलन आप ट्रांसर के उध्योग धंदे में लग गए वहां कैसे 15 साल जिन अफसरोनर कमाया है उनसे कैसे पेसा निकाला जाए ये योजनाएं शुरू हो चुकी थी किस तरह उठा पटक शुरू हो चुकी थी गुटभाई शुरू हो चुकी थी पॉंग्रेस के नेता और वरिश नेताओं को लेकर जो हो सलकोपा आ गये हैं अब शब्दों का प्योग शुरू हो गया और जो किसानों के लिए इसके नाम पर आप आए उसको आपने आखरी कली मान लिया अर्ताथ उसके तब ध्यान दे नहीं है हमें जो आईफा कराना है हमें दुनिया के दूसरे काम कराना है हमको तमाम लेकिन खिसानों को ध्यान नहीं दिये गया रहूल जिन सही का किसान आते थे और चिल्ला चिल्ला केते थे थे हम किसान उपर डिफाल्टर होने का भी खत्रा आगे बढ़ेंगे तिके मैंने आपको काई डिफॉल्टर होने किसान नहीं आगे बढ़ेंगे किसान नहीं बढ़ेंगे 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 किसान नहीं बढ़ेंगे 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 बढ कि आपको याद होगा जब विदानसभा चुनाओं में कॉंग्रेस ने कर्जमाफी का एलान किया था उस वक्त भारती जनता पार्टी के जो रणीति कार है उन पर भारी दबाव था कि वो भी कर्जमाफी की गोष्णा कर दें और आपको याद होगा कि लगातर आपने पूरा अगर ये घोष्णा कर दी जाती तो बहुत मुमकिन है कि शिवरा सिंग चोहान सरकार जो गिरती नहीं और कमलनात की सरकार नहीं आती लेकिन उसके बावजुद भारती जनता पार्टी ने उस घोष्णा को नहीं किया और आपकी जो चर्चा हुई तुसमें आयता है कि जिम्यतारी उठाएगी? उससे कई बार उनकी होट टाग होती थी कई बार उनमें आपस में वेनवस्टाबित हो चुका था और सब मेला कि कई बिधायकों ने और मंतरी उने तो किसानों से बातचीत कन्दा भी बंद कर दी थी को जब जब करज माफी करज माफी इतना बड़ा उनके लिए चैनलेंज करने के लिए उनने कई हिस्सम उस चीज को बाटा गया वो पूरी तरह से अब रहा सवाल भाजपा का तो भारती इनता पार्टी शुरू से के रही है कि हम जो है वो उनका लोन जो है वो जीरोस पर कर देंगे जो हम उनसे किसी तरह का कोई ब्याज नहीं लेंगे उन्हें कि तरह मदद करेंगे पर हम करज माफी नहीं कर पाएंगे को कि यह नहीं तो वहारा भादा था नहीं बेवारी चीजे तो उसके रस्तों के सरल किया जाए उस पर चंतन मनन चल रहा है और उसी पर पार्टी काम कर रही है अगर भाजपा ये करज माफी के मुद्दे पर इसी त परूपी साथ्ती है या फिर इसे आगे नहीं लेकर जाती है तो चुनावों में क्या कुछ का इस्का ऐफेक्ट देखने को मिल सकता है क्या भारती चानीता पार्टी को दूसरा तोड़ लेकर आ सकती है ये इक पेश Some quality के इन दर कारी करता इनकी बात इस पर गालेंगे और मोई लगता एगी वोब निकालेंगे बीकी अड़ाम की जब खौुब जवाब outright को पूरा हिए। या वाकाई में सच है, क्योंकि जहां तक आपने हमसे चर्चा कीती, कई बार आपने बता है कि जो क्रिशी के जो मंडी शुल्क वगरा है, यानि कि किसान जो ऐसा नहीं कि टैक्स नहीं भरता है, मैं चाहूंगा कि हमारे दर्शक आपके जरीये समझ पाएं, कि किसान भाई किस आपकी इंकम महीने बर में मिनिममम से मिनिममम दस हजार रुपए तो कोई भी कमा लेता है, या छे महीने मैनत करने के बाद भी उसे दस हजार का प्रॉफिट एक कड में नहीं हो पाता है, प्लस हम मंडी में जब अपनी फसल बेचते हैं, तो हम भी भाई साभ इमानदारी स उस पर टेक्स लगता है, हमारे टेक्टर पर जी एस टी लगता है, ऐसी कोई भी उपकरण नहीं है जिस पर हम टेक्स नहीं देते हैं, इसके बाद हम अमारी फसल निकालते हैं, तो निकलवाने के लिए कटाई आपको देनी पड़ती है, प्लस अगर बारिश हो रही तो आपके लिए गयों की फसल निकाली, आज करोना मारी में हम खरीब की फसल दुबारा बोरा है, लेकिन हमें वर्क फ्रॉम की सुविदा नहीं है, तो हम भाई साफ यह एक्ट ऑफ गौड जिसे आप कहते हैं, अगर थोड़ा बहुत रह में पर कर दे तो हमारी फसले अची हो जाती है, नहीं करता है तो नहीं हो पाती है, उसी के लिए सरकार अमको थोड़ी बहुत रहात देती है, जो हमेशा मांगते हैं, और आपके चैनल के माध्यम से बुद्धी जीवी तताकते जो हैं, उनको में उता देना चाहता हूं, कि जो अन्न आप खाते हैं, उसको सरकार आज तक जरूरी सुविदाओं में नहीं रखा है, आप समझ सकते हैं, कि आप भूके नहीं रह सकते हैं, तो जो इन्जेक्शन डिडड़ लाग के आपके कैंसर और नजाने कौन सी बीमारी से बचाने के लिए आते हैं, एक दाना अननिका भी उतना ही महत्पूने को कि ये स पूविदा हमको मिली है, उसको छीनने के लिए नारे नरगाया करें, कोशिश किया करें कि हमारे आख में थोड़ी बहुत आवाज उठा दिया करें, और प्रवाल जी, अब एक पॉलिटिकल सवाल में आप सो और लेना चाहूंगा, जिस तरह से उपचुनावों में कॉंग कॉंग्रेसी सरकार ने काफी लंबा समय लिया, जो गोष्णा की थी, वो पूरी नहीं की, और यह जो डेटा है, जो देनीक भासकर में पूरी विशलेशन के साथ में छापा है, कि कॉंग्रेसी सरकार रिगर गई, इससे सिर्फ दो लाग किसानों का ही कर्ज माफ हो सका, रा सिर्फ दो लाग किसानों के ही कर्ज माफ कर पाएं। क्या रहा हूं कि आईटी अवर्ड में जब लोग डांस करने वालों के ठुमके देख रहे थे तब किसान यूरिया की लाइन में तंडे खा रहा था जब आईफा अवर्ड की तयारी हो रही थी तो किसान इनके आगे पैसे के लिए हाथ पहला रहा था जब अतिवरिष्टी का मुआफजा बटना था तब लोग हेलिकोप्टर से देख के क्या कहते थे कि हमने देख लिया सर्वे की क्या ज़रुवत है वो आज दिनांग तक नहीं मिला है सरकार तो मार्च में गई है किसान 6 महीने तक इंतिजार करता रहा आपके अतिवरिष्टी के मुआफजे का लेक अतना बेवकूफ कॉंगरेस पार्टी ने इस प्रदेश के लोगों को बनाया है उतना किसी नहीं बना रहे है बहुत बहुत शुक्रिया प्रवाल सक्षिना जी राहूल राज जी इस महत्मुन चट्चा में पार्टिस्पेट करनेगा दोसों किसान फर्श प्रोग्राम के जरीए हम किसानों के सभी महत्मुन मुद्दो को लगातर उठाते रहेंगे और बेवाकी से आपके सामने राय रखते रहेंगे आज कर एक चलन हो गया तबादलों की संख्या में इजाफा हुआ और तबादला उद्योग जैसा चलता दिखाए दिए जिस तरह से आइफा का वाड का आउजन को लेकर पुरी की पुरी सरकार गंबीर नजर आई और बड़े बड़े होटेल्स बुक किये नजर आने लगे बड़े जो अधिकारी है वो वल्लभवन से भार निकलते हो दिखाए दिये लेकिन उनकी जो सड़क जो नापने की जो पूरी की पुरी प्रक्रिया थी वो बोपाल से इंदौर के बीच में थी फाइव स्टर होटेल्स में कौन से कमरे बुक करने हैं और अगर यह हो पाता आई फावर हो पाता तो श यह वागासल है कि आखर यह जाता है कि आखर इतने बड़े आवीजन करने के लिए तो समय है इनाधनी के पार, लेगन जो समय क्यों नहीं है कि इस तरह की जो फॉर्म आते हैं, तो क्या एक किसान जो है, खुद से फॉर्म भर पाता होगा, गाओं में कितने बिचौली इस तरह से पैदा हो गए होंगे, खड़े हो गएंगे, जो फॉर्म भनने के नाम भी किसानों को लूट रहे होंगे, और अलग-लग फॉर्म भरा र जेरी, खजया कि फॉर्म निकलत wichtig है तो जैसे कि हमारे चर्चा में निकलकी आए है, पहले प्रोडेक्ट आएगा उसके बाद ही बाइ बाए प्रोडेक्ट है, तो मूल जो प्रोडेक्ट है, वो किसान भाइनकालते है, उनके लिए में खड़ा होना पड़ेगा, फिलाल किस किसानों और पंचातों के मुद्दों को लेकर हमारे खास प्रोग्राम यूही जारी रहेगा आप देखते रहें इंडिया फर्स न्यूज नमस्कार